अपने महान राजा बिंबिसार की रणनीतियों के बल पर साम्राज्य के रूप में उभर रहे मगध को तब एक भीषण आघात पहुंचा जब बिंबिसार के ही पुत्र Ajatshatru ने उन्हें कारागार में बंदी बना लिया। इस जघन्य अपराध के पीछे Ajatshatru का सत्ता का लोभ छुपा था। Ajatshatru मगध का स्वामी बनने के लिए इतना आतुर था कि उसे अपने पिता को कारागार में डालना भी अनुचित नहीं लगा। बिंबिसार जैसे राजा को इस प्रकार सत्ता से हटाए जाने के पश्चात मगध पर अनिश्चितताओं के बादल मंडराने लगे, लेकिन यह बादल मगध पर बहुत अधिक समय तक नहीं रह सके। Ajatshatru के काल में हम देखते हैं उनकी सैन्य विजय से मगध की सीमाओं का विस्तार हुआ और यह कहना भी गलत नहीं होगा कि मगध जो आगे चलकर एक साम्राज्य बन पाया उसमें Ajatshatru के काल का बहुत बड़ा श्रेय था। अब यदि हम Ajatshatru के काल की बात करें तो हम देखते हैं कि हमारे पास दो प्रकार के स्रोत हैं। पहले तो हैं जैन ग्रंथ और दूसरे हैं बौद्ध ग्रंथ। और यदि इन ग्रंथों का विश्लेषण करा जाए तो हम पाते हैं कि यह ग्रंथ भी आपस में एक दूसरे से सहमत नहीं है। उदाहरण के लिए एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम मूल सर्वस्तिवाद विनय है। इस ग्रंथ में हमको बताया गया है कि Ajatshatru की मां का नाम चिल्लना था और वह विदेह राज्य से आई थी। वहीं दूसरे बौद्ध ग्रंथों में हमको यह विवरण मिलता है कि Ajatshatru की मां का नाम कोसल देवी था और वह कोसल नरेश प्रसेनजीत की बहन थी। तो भिन्न भिन्न ग्रंथ भिन्न भिन्न तथ्य हमको दे रहे हैं, लेकिन एक बात पर लगभग सारे ग्रंथ सहमत हैं और वह यह है कि Ajatshatru ने अपने पिता बिंबिसार को कारागार में डालकर बंदी बना दिया था। आगे चलकर हमको बताया जाता है कि कारागार में बिंबिसार की मृत्यु हो गई। अब इस मृत्यु के पीछे यदि हम बौद्ध ग्रंथों की माने तो Ajatshatru का हाथ था। वहीं जैन ग्रंथ हमको बताते हैं कि बिंबिसार ने अपने प्राण स्वयं ले लिए। सच जो भी हो, लेकिन जिस व्यक्ति का नाम ही हो शत्रुहीन, उस Ajatshatru ने अपने पिता की मृत्यु के पश्चात कोसल के राजा प्रसेनजीत से शत्रुता ले ली थी। कोसल और मगध के बीच इस बैर का कारण था काशी महाजनपद का एक गांव। यह वही गांव था जो कोसल नरेश ने अपनी बहन कोसल देवी को बिंबिसार के साथ विवाह के समय दिया था। लेकिन जब बिंबिसार की मृत्यु के उपरांत शोकग्रसित कोसल देवी ने अपने प्राण स्वयं ले लिए, तब हम देखते हैं कि प्रसेनजीत ने आक्रोश में आकर यह गांव मगध से वापस ले लिया। कोसल के राजा प्रसेनजीत अपनी बहन कोसल देवी की मृत्यु का उत्तरदायी Ajatshatru को मानते थे और इस घोषणा से वह Ajatshatru को अपमानित करना चाहते थे और जैसा वह चाहते थे वैसा ही हुआ। Ajatshatru ने जब इस घोषणा को सुना तो वह इस अपमान को सहन न कर सका और उसने देखते ही देखते कोसल पर धावा बोल दिया। संयुक्त निकाय नामक बौद्ध ग्रंथ में हमें कोसल और मगध के बीच हुए इस युद्ध का विवरण मिलता है। यदि इस ग्रंथ की माने तो आरंभिक दौर में मगध को असीम सफलता प्राप्त हुई। मगध की इस सफलता को देखकर कोसल नरेश प्रसेनजीत को भयवश अपने राज्य की उत्तरी राजधानी श्रावस्ती में शरण लेनी पड़ी। लेकिन जिस समय लग रहा था कि अब कोसल का अंत निकट आ रहा है, उसी समय Ajatshatru एक बहुत बड़ी गलती कर बैठते हैं। वह अपनी सफलताओं से इतने आत्मविश्वासी हो उठे कि कोसल की सेना द्वारा बिछाए गए एक जाल में वह जा फंसे। अपने राजा को बंदी बना देख मगध की सेनाएँ कोसल से शांति समझौता करने पर विवश हो गईं। वहीं कोसल नरेश प्रसेनजीत के लिए यह एक सुनहरा अवसर था। यदि वह चाहते तो मगध के इस शांति समझौते को वह ठुकरा देते और इस युद्ध पर वह विराम नहीं लगाते। लेकिन प्रसेनजीत ने अपनी दूरदर्शिता का प्रमाण देते हुए यह निर्णय नहीं लिया। वह यह जानते थे कि मगध के सैन्य बल का सामना कोसल नहीं कर सकता और यदि Ajatshatru मगध की सेनाओं का नेतृत्व नहीं करेंगे तो कोई और राजा करेगा और ऐसी परिस्थिति में कोसल को बचा पाना अत्यंत ही कठिन होगा। यह देखते हुए प्रसेनजीत ने न केवल युद्ध विराम की घोषणा की बल्कि अपनी पुत्री वजीरा का विवाह भी Ajatshatru के साथ कर दिया। मगध और Ajatshatru के लिए प्रसेनजीत का यह निर्णय अत्यंत ही लाभदायक था। एक ओर मगध और कोसल के बीच अच्छे संबंध पुनः स्थापित हो गए और दूसरी ओर हम यह देखते हैं कि प्रसेनजीत के इस निर्णय के कारण मगध काशी महाजनपद पर अपना आधिपत्य स्थापित करने में सफल रहा। कोसल और मगध के बीच हुई इस संधि को अधिक समय नहीं बीता था कि हम देखते हैं मगध पर पुनः युद्ध के बादल मंडराने लगे। इस बार मगध के विरुद्ध उसका उत्तरी पड़ोसी वृज्जि गणसंघ था। इस काल में जितने भी गणसंघ थे उनमें से सबसे शक्तिशाली गणसंघ था यह वृज्जि गणसंघ। मगध के लिए ऐसे शक्तिशाली राज्य का इतने समीप होना चिंता का विषय था। बिंबिसार के काल में अंग पर विजय और Ajatshatru द्वारा काशी पर अधिकार के पश्चात अब मगध का सारा ध्यान इसी उत्तरी पड़ोसी पर था। ऐसी परिस्थिति में स्वभाव से ही विस्तारवादी Ajatshatru वृज्जि गणसंघ से युद्ध का एक ठोस कारण ढूंढ रहा था और यह ठोस कारण उन्हें एक हीरे की खान के रूप में मिला। पांचवी सदी के बौद्ध दार्शनिक बुद्धघोष के अनुसार वृज्जि और मगध की सीमा के बीच एक हीरे की खान मिली थी और क्योंकि यह हीरे की खान सीमा पर स्थित थी, इसी के कारण दोनों राज्यों के बीच यह समझौता हुआ कि इस खान से प्राप्त हुए हीरे का बंटवारा दोनों राज्य आपस में करेंगे। अब कुछ समय बाद जब मगध के अधिकारियों ने वृज्जि के अधिकारियों पर यह आरोप लगाया कि उनके द्वारा प्राप्त किए गए हीरों की मात्रा समझौते की मात्रा से अधिक है, तब हम देखते हैं कि वृज्जि के अधिकारियों ने कोई स्पष्टीकरण इन आरोपों का नहीं दिया। वृज्जि के अधिकारियों का यह व्यवहार अजातशत्रु के लिए एक बहुत अच्छा कारण था वृज्जि गणराज्य से युद्ध करने का, और उन्होंने बिना समय गंवाए वृज्जि से युद्ध की घोषणा कर दी। वृज्जि प्रमुख चेतक तक जब यह घोषणा पहुंची तो उन्होंने भी युद्ध की तैयारियां आरंभ कर दी। एक जैन ग्रंथ है निर्यावली सूत्र। यहाँ एक प्रसंग में चेतक अन्य गणसंघों से मगध के विरुद्ध इस युद्ध में वृज्जि गणसंघ की सेनाओं के साथ युद्ध करने का आह्वान करते हैं। निर्यावली सूत्र के इस प्रसंग से एक बात तो तय है, वृज्जि प्रमुख चेतक को यह आभास था कि यह युद्ध दो राज्यों के बीच का युद्ध नहीं है, यह युद्ध है दो विचारधाराओं के बीच का युद्ध। एक ओर है राजतांत्रिक व्यवस्था जिसका प्रतिनिधित्व कर रहा है मगध, और दूसरी ओर है गणतांत्रिक व्यवस्था जिसका प्रतिनिधित्व कर रहा है वृज्जि गणसंघ। चेतक यह भी जानते थे कि यदि वृज्जि गणसंघ मगध की सेनाओं को परास्त नहीं कर सका तब गैर राजतांत्रिक व्यवस्था और गैर राजतांत्रिक राज्यों का अंत भी दूर नहीं होगा। अब यदि हम वृज्जि और मगध के बीच हुए इस युद्ध की बात करें तो विभिन्न स्रोतों से हमें यह पता चलता है कि आरंभ में मगध की सेनाओं के लिए यह युद्ध विफलताओं से भरा हुआ था और यही कारण था कि अजातशत्रु यह निर्णय लेते हैं कि सोन और गंगा के बीच स्थित एक जगह जिसका नाम पाटलिग्राम है, वहां पर एक दुर्ग बनाया जाए। यही पाटलिग्राम आगे चलकर पाटलिपुत्र बनेगा, लेकिन अजातशत्रु के काल में यह एक प्रकार का फॉरवर्ड बेस था। राजगृह जो कि मगध की राजधानी थी, वह मगध के मध्य में स्थित थी और इस क्षेत्र से वृज्जि के विरुद्ध सैन्य अभियान चलाना कठिन था। वहीं पाटलिग्राम में इस दुर्ग के बनने के उपरांत यहां से सैन्य कार्रवाई करना रणनीतिक रूप से उचित था। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार इस दुर्ग के निर्माण में दो वर्षों का समय लगा और इसी समय गौतम बुद्ध भी इस दुर्ग का भ्रमण करते हैं। महापरिनिर्वाण सूत्र के अनुसार इसी दौरान गौतम बुद्ध यह भविष्यवाणी करते हैं कि आने वाले समय में भारतवर्ष के प्रमुख नगरों में से एक प्रमुख नगर यह होगा। पाटलिग्राम के इस दुर्ग का निर्माण पूर्ण होते ही मगध की सेनाओं ने वृज्जि गणसंघ पर आक्रमण करना आरंभ कर दिया था, लेकिन हम देखते हैं कि इन आक्रमणों से मगध की सेनाओं को कोई भी सफलता प्राप्त नहीं हुई। यदि हम बुद्ध घोष की माने तो इन विफलताओं से हताश अजातशत्रु अपने मंत्री वसकर की सहायता लेते हैं और वह वसकर के साथ मिलके सैन्य कार्रवाई की दिशा बदलते हैं। इस बदलाव का एक ही लक्ष्य होता है, वृज्जि गणसंघ की एकता को नष्ट करना। अपने गुप्तचरों के साथ मिलके वसकर इस कार्य में लग जाते हैं और यदि हम बौद्ध ग्रंथों की माने तो कुछ समय पश्चात वसकर अपने इस लक्ष्य में सफल हो जाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, वृज्जि गणसंघ भिन्न भिन्न संघों से मिलकर बना था। इन संघों के बीच द्वेष पैदा करने में मगध के मंत्री वसकर सफल होते हैं। इस बढ़ते द्वेष का परिणाम यह होता है कि अपने गणसंघ की एकता को सुदृढ़ करने के बजाय यह सभी संघ अपनी सुरक्षा में लग जाते हैं और इस परिस्थिति का लाभ उठाता है मगध और देखते ही देखते वृज्जि गणसंघ पर अपना अधिकार स्थापित करने में मगध की सेनाएं सफल हो जाती हैं। वृज्जि पर हुई इस विजय के पश्चात मगध ने भारतीय उपमहाद्वीप के पूर्वी क्षेत्र पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। वृज्जि पर हुई यह विजय मगध के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी, इसका अनुमान हम इस युद्ध की अवधि से लगा सकते हैं। जैन ग्रंथों के अनुसार यह युद्ध 16 वर्षों तक चला था। कुछ इतिहासकारों की माने तो वह यह बोलते हैं कि इस युद्ध का आरंभ चार सौ चौरासी ईसा पूर्व में हुआ और अंत चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। 16 वर्षों का यह समय दर्शाता है कि यह युद्ध कितना भीषण था। एक जैन ग्रंथ उवास गदसाओ में हमें मगध की सेना द्वारा प्रयोग करे दो अनूठे शस्त्रों का विवरण मिलता है। एक शस्त्र का नाम था महाशील कंटक। यह एक प्रकार का कैटापुल्ट था। कैटापुल्ट एक प्रकार की गुलेल होती है। दूसरा शस्त्र जो कि मगध की सेनाओं ने प्रयोग करा था उसका नाम था रथमूसल। यह एक प्रकार का रथ था जिसके पहियों में तलवारें लगी थीं। अब इस युद्ध के बाद के राजनीतिक परिप्रेक्ष्य को यदि हम देखते हैं तो हम यह पाते हैं कि वृज्जि पर विजय पाने के उपरांत मगध को चुनौती देने वाला अब एक ही महाजनपद बच गया था, वह था अवंती महाजनपद। एक बौद्ध ग्रंथ मज्झिम निकाय के अनुसार वृज्जि और मगध के युद्ध के दौरान अवंती महाजनपद ने मगध पर दूसरी ओर से आक्रमण करने की योजना बनाई, परंतु अजातशत्रु के कुशल सैन्य नेतृत्व के कारण यह योजना पूरी नहीं हो सकी। अजातशत्रु ने यह सुनिश्चित करवाया कि उसकी राजधानी राजगृह की सुरक्षा में किसी भी प्रकार की ढील न बरती जाए। अजातशत्रु को यह आभास था कि मगध की सेनाओं को वृज्जि में उलझा देख अवंती महाजनपद कुछ न कुछ करने का प्रयास करेगा, लेकिन Ajatshatru के नेतृत्व के कारण अवंती की यह सारी योजना विफल हो गई। अब यदि हम Ajatshatru के शासन की बात करें तो बौद्ध ग्रंथों के अनुसार उन्होंने मगध पर 32 वर्ष तक शासन करा और उनका अंत भी उसी प्रकार हुआ जैसे कि उनके पिता का हुआ था। जैसे Ajatshatru ने अपने पिता बिंबिसार को कारागार में डालकर बंदी बनाया, उसी प्रकार Ajatshatru के पुत्र उदयभद्र ने भी Ajatshatru को कारागार में डाला और स्वयं मगध का स्वामी बन बैठा। यदि आपको उदयभद्र के काल के बारे में जानना है तो कृपया करके यह वीडियो देखें जब वह अपलोड होगी, और बिंबिसार के काल के बारे में जानने के लिए यह वीडियो देखें। और यदि आपको यह चैनल अच्छा लगा हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।